हे एवरीवन, मेरा नाम अभिषेक है और एक सब्सक्राइबर ने रेकमेंड की एक वीडियो Betrayal of Sahebs के नाम से। कैरेक्टर या टाइटल और जो क्या कहते हैं उसे थंबनेल के नाम को देख के ऐसा लग रहा है कि जैसे ये अंग्रेज़ों के टाइम पे और उनके जाने के बाद भी जो पढ़े लिखे या high class higher class socially के लोग हैं, थोड़ी सी वेस्टर्न सोच रखते हैं, उन लोगों के ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री है या you know कुछ you know like किसी तरीके की इन्फॉर्मेशन है। तो देखने से वैसे एक डॉक्यूमेंट्री लग रही है, तो देखते हैं और आ, कि क्या बात हो रही है इसमें। और I think ये सिर्फ Trailer है डॉक्यूमेंट्री का, क्योंकि यही मुझे मिला आ, जब मैंने Youtube पे सर्च किया। तो देखते हैं। The first okay, कोई दस फिल्मों की सीरीज़ आएगी, उसमें से ये पहली है, ठीक है, Indic series.
It's been a thousand years defending the sacred land of Bharat. Invasions, wars, colonialism, a never-ending assault of every means possible.
ने रवांडा में भी कास्ट सिस्टम क्रिएट कर दिया। अब वहाँ तो कोई ब्राह्मण नहीं थे।
History will always be written by hunters unless the lions learn to write. But who stopped the lions from writing it? A few among them who sold their souls to the hunters.
वो जाते ही इसीलिए है कि उनको साहिब बनना है और रूल करना है।
These were the ones who went unnoticed.
In case of religion, destroy it.
Pawns to global powers, they misled millions.
Not even one gave any vote to Nehru.
As society crumbled, they smiled, safe, protected.
The rot always uh, flows from the top.
I think you're trying to tell us something.
Oh, yes.
This November,
अगर मैं गलत नहीं हूँ, समथिंग ब्रेज ब्रेजनेव या समथिंग नाम है इस बंदे, यूरी ब्रेजनेव या समथिंग कुछ इस तरीके से नाम है ये बंदे का। आ, और I think ये एक्स के जी बी है जो बाद में I think U S move हो गया था, फिर इसने um, क्या अनफोल्ड किया था पूरा प्लान कि कैसे you know like जो सोवियत यूनियन है वो आइडियोलॉजिकली इनग्रो इन इनग्रेस कर रहा है India के जो सोशल स्ट्रक्चर है या you know polity है या जो माइंडसेट है उसके अंदर इनरोड्स बना रहा है लोगों के थ्रू अपने आ, कह सकते हैं या तो पेड पेरोल पे जो लोग थे उनके थ्रू, या पोजेस्ड जो लोग थे उनकी आइडियोलॉजी के द्वारा उनके थ्रू, you know जो आइडियोलॉजिकली सपोर्ट करते थे उनको उनके थ्रू। और आ, इसने काफ़ी सारी इस तरीके की बातें बताई थी, मैंने देखा था एक लेक्चर इस बंदे का। लेकिन अगेन यार आ, मैं जो भी भी आप कभी भी इस तरीके की कोई भी इंफॉर्मेशन आप देखो ना ऑनलाइन या कहीं पे भी, तो always take it with a grain of salt, because अगर वो एक बार पहले, और ये बंदा मतलब अपने बारे में बताता है यूरी ब्रेजनेव कि आ, कि ये मैं करता था, I was one of the operatives who used to carry all these operations, you know, like uh, who used to carry operations such as these, like, you know, meeting individuals in India, you know, telling them what to do or things like that. तो जब ये इंसान एक साइड से इस तरीके के ऑपरेशंस कर सकता है, साई ऑप्स कर, साइकोलॉजिकल ऑपरेशन कर सकता है, तो दूसरी साइड से भी क्यों नहीं कर सकता? और फिर ये डिफेक्ट हो गया यूएस में, तो तो फिर ये डिफेक्ट हुआ यूएस में, तो इस बात की क्या गारंटी है कि अब इसे यूएस यूज़ नहीं कर रहा ये सारी बातें बोलने के लिए, you know, as a counter psychological operation. तो जब भी आप इस तरीके की कोई इन्फॉर्मेशन देखो आ, या आपको कोई बताए, तो मैं हमेशा थोड़ा सा सिनिकल रहता हूँ। सिनिकल एक नेगेटिव वर्ड है, मैं आम, क्या कहते हैं उसे, क्रिटिकल रहता हूँ, डायरेक्टली मैं ले नहीं लेता। अगेन मैंने देखा कि जिन जिन लोगों ने आ, अपने इनपुट्स दिए इसमें, आ, कुछ लोगों को मैं ऑलरेडी जानता हूँ। नीरज अत्री है, उनका Youtube पे एक चैनल है, जयपुर डायलॉग वाले, दीक्षित, संजीव दीक्षित हैं, उनका एक चैनल है। अगेन मैं इन लोगों की काफ़ी बातों से अग्री करता हूँ, कुछ बातों से डिसअग्री भी करता हूँ। और again I think from a certain point of view ये नैरेटिव दिया जा रहा है और इसमें बहुत सारी सच्चाई है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा इस तरीके की इंफॉर्मेशन को क्रिटिकली लेना चाहिए, क्योंकि आ, इस तरीके की इंफॉर्मेशन को टेक्निकल लैंग्वेज में कहा जाता है रिविजनिस्ट History. मैं रिविजनिस्ट History टर्म को एक नेगेटिव कॉनोटेशन के साथ यूज़ नहीं कर रहा, मैं सिर्फ एक टेक्निकल टेक्निकली यूज़ कर रहा हूँ इस टर्म को समझाने के लिए कि एक्चुअली हो क्या रहा है, एक्चुअली जो आप देख रहे हो आपके सामने इन सोसाइटी, ये हो क्या रहा है, ये रिविजन ऑफ History हो रहा है या री राइटिंग ऑफ History हो रहा है एक तरीके से। ये ऑटोमेटिकली नेगेटिव चीज़ नहीं है। अगर हिस्टोरिकली कोई गलत चीज़ आपको पढ़ाई गई है तो उसका री, री, उसकी रीराइटिंग होनी ही चाहिए, वो अपने आप में गलत नहीं है। बट जब भी इस तरह का कोई बहुत बड़ा कदम उठाया जाता है तो इसको बहुत ही क्रिटिकली ऑब्जर्व करने की ज़रूरत है। क्या आपको आप एक तरह से you know groom तो नहीं किया जा रहा एक ख़ास तरीके की सोच के अंदर? मैं ये नहीं कह रहा कि ये सही है या गलत है, Absolutely not.
आ, मैं सिर्फ इतना कह रहा हूँ कि जब भी आप किसी इंफॉर्मेशन को सुनो तो जस्ट because वो लोग बहुत ज़्यादा कन्विंसिंग है या जैसे भी हैं, मान लेना पहली बात में ठीक नहीं है, आपको अपने दिमाग से भी उसके काउंटर सोचने चाहिए। फॉर एग्जांपल नेहरू को बहुत सारे लोग बहुत गालियाँ देते हैं, आ, कोई उसे <laughs> सोवियत यूनियन का पिट्ठू बोलता है, कोई उसे ब्रिटेन का पिट्ठू बोलता है, कोई उसे आ, उन्हें यूएसए का पिट्ठू बोलता है। You know like पिट्ठू मतलब उनका क्या कहते हैं उसे, कठपुतली। तो मुझे ये नहीं समझ आ रहा कि अगर ग्रेट गेम चल रहा था दुनिया में और सर्वाइवल की जंग हो रही थी और you know like वर्चस्व की लड़ाई हो रही थी बिटवीन सोवियत यूनियन और यूएसए, तो एक ही इंसान दोनों का पिट्ठू कैसे बन गया और एक ही इंसान दोनों का कठपुतली कैसे बन गया। और वो और उस वक्त आज़ाद हुए ज़्यादातर देशों में अगर आप देखोगे तो शायद मुझे लगता है सबसे बेहतर हालत में दुनिया में आज India है। उन छोटी सिटी स्टेट्स को छोड़ दो या फिर छोटे देशों को छोड़ दो जैसे सिंगापुर वगैरह या कोरिया हो गया, उनकी एक डिफरेंट सिचुएशन है। उन्होंने अपने आप को हंड्रेड परसेंट यूएसए के साथ अलाइन कर लिया, यूएसए ने उनको बहुत ज़्यादा एड दिया, इसलिए वो लोग बहुत ज़्यादा आगे निकल गए। लेकिन आ, India जैसी कंट्री जिसको कि जो कि इतनी बड़ी पहली बात कंट्री है भाई, हम almost as big, we are almost as big as China, ठीक है, और रिसोर्सेज हमारे पास चाइना से कम है, आ, तो हम काइंड ऑफ बहुत ज़्यादा टाइट पोजीशन में शुरू से ही थे, आ, अब तो शायद बेहतर है, लेकिन पहले और भी ज़्यादा टाइट पोजीशन में थे। तो इतनी टाइट पोजीशन में शिप बहुत ज़्यादा ओवरलोडेड है, शिप का स्ट्रक्चर बहुत कमज़ोर है, कहीं से भी कुछ भी टूट सकता है, पानी अंदर आ सकता है, डूब सकता है। ऐसी सिचुएशन से उस शिप को बहुत ही भंवर वाले जगह से काफ़ी ठीक जगह में ले आए आ, हमारे leaders so far you know. तो मैं मुझे मुझसे जब भी, भी नेहरू की you know जो हमारे लीडर्स थे इस तरीके उनकी गलतियों के बारे में कोई पूछता है तो मेरा पर्सनल ये होता है कि देखो, I think एक सेइंग है, कोई कोट है कि कि whatever can be attributed to foolishness should not be attributed to malice. I think Jordan Peterson या किसी से मैंने सुना था ये कि मतलब जो भी चीज़ एट्रीब्यूट की जा सकती है बेवकूफ़ी के ऊपर, उसको मैलिस पे एट्रीब्यूट नहीं किया जाना चाहिए। इसका मतलब सिंपली ये है कि हो कि सामने वाले से उसकी बेवकूफ़ी में ये गलतियाँ हो गई होंगी you know, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उस बंदे की सोच गलत थी या वो देख ना पाया, लेकिन वो ये नहीं था कि उसका उसके अंदर एक शैतानियत थी, उसके अंदर एक मैलिस था कि मुझे ख़राब कर देना, ये नहीं था। वो देख ना पाया हो, वो उतना स्मार्ट ना रहा हो, वो एक डिफरेंट चीज़ है। और अगेन मैं एक और अपील भी करूँगा कि आप अपने आप को एक बार ऑब्जर्व करो, आपके अंडर कितनी चीज़ें हैं, आपके अंडर आपके घर की मैनेजमेंट है, आपके अंदर आपकी अपनी सेल्फ मैनेजमेंट है, अपनी स्टडीज़ की मैनेजमेंट है, आप उसको कितने अच्छे तरीके से मैनेज कर पा रहे हो, ये ऑब्जर्व करना, अपने रिलेशनशिप्स की मैनेजमेंट है। और अब इमेजिन करो एक इंसान को जिसके पास I don't know तीस चालीस करोड़ आज़ाद आबादी होगी India की जब India आज़ाद हुआ था, तो नेहरू जैसे इंसान के पास तीस चालीस करोड़ लोगों की मैनेजमेंट आ गई सडनली, इतनी बड़ी कंट्री की मैनेजमेंट आ गई, इतने सारे रिसोर्सेज की मैनेजमेंट आ गई। आपको लगता है गलतियाँ नहीं होंगी ऐसे इंसान से? वो वो इंसान था जिसको ड्राइविंग सीट पर बिठाया गया सडनली अंग्रेज़ों के जाने के बाद। इस तरीके का कोई स्ट्रक्चर ही नहीं एग्जिस्ट करता था इस लैंड पे, समझ रहे हो आप कि पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी नाम का कोई स्ट्रक्चर इस लैंड पे एग्जिस्ट ही नहीं करता था। अंग्रेज़ों ने एक सिस्टम बनाया, एक गाड़ी बनाई और हमारे एक बंदे को थोड़ी सी उसको चलाने की ट्रेनिंग थी नहीं थी, उसको बिठा दिया और फिर उस बंदे ने कैसे भी करके उसको स्टीयर किया और एटलीस्ट क्रैश नहीं किया। तो मैं जब अपने आप को देखता हूँ कि मेरे अंदर कितनी कमी है अपनी पर्सनल लाइफ की चीज़ों को मैनेज करने में, और फिर मैं जब अपने उससे कंपेयर करता हूँ इंसान को कि उस इंसान को कितनी बड़ी चीज़ मैनेज करनी थी विदाउट एनी एक्सपीरियंस, सत्रह साल तक उसने उसे मैनेज कर लिया, समहाउ डूबने नहीं दिया, यही बहुत बड़ी बात है। वरना हमारे आसपास अगर आप देखोगे तो आपको बर्बादी के अलावा ज़्यादा कुछ दिखेगा नहीं। हम उनसे फिर भी ठीक ठाक हालत में हैं। हाँ, मार्केट खोलने में देर हो गई, नाइन्टी वन में आके मनमोहन सिंह जी ने मार्केट खोली, ये सब बहुत पहले हो जाना चाहिए था। बट मैं इन सारी चीज़ों को एज गलती देखता हूँ, एज मैलिस नहीं देखता, as a plan against the country नहीं देखता। तो एनीवे anyway, ये मेरी सोच है। आ, आप अपने विवेक से या अपनी क्रिटिकल थिंकिंग से इसे एनालाइज कर सकते हो।
Prachyam presents a radically true history
और पहले मुझे लगा था ये कबीर बेदी की आवाज़ है। कबीर बेदी जिनको नहीं पता, बॉलीवुड में एक एक्टर थे, उनकी आवाज़ बहुत ज़बरदस्त है और है I mean.
of Bharat. Sahibs who never left.
और अगेन इनमें से बहुत सारे लोगों की बहुत सारी बातों से मैं नहीं अग्री करता। फॉर एग्जांपल इन्होंने देखो किन किन की पिक्चर्स बनाई है। अमर्त्य सेन है ये, मैं जानता हूँ, उसके बाद पहले जो ऊपर है, उसके बाद नीचे राजा राम मोहन राय है, इंदिरा गांधी को मैं देख सकता हूँ, अंबेडकर को मैं देख सकता हूँ, जिन्ना को मैं देख सकता हूँ, नेहरू को मैं देख सकता हूँ, इसमें से कुछ ब्रिटिश वॉइसराय लॉर्ड वगैरह, माउंटबेटन को मैं देख सकता हूँ, मौलाना आज़ाद को मैं देख सकता हूँ। इनको तो मैं पहचानता हूँ जस्ट you know, बाकियों को भी मेरा, बाकियों के बारे में भी शायद मुझे पता होगा, बट मैं पिक्चर से उनको आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहा। तो इनमें से बहुत सारे लोगों की बहुत सारी बातों से मैं डिसएग्री करता हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इन लोगों ने कुछ कंट्रीब्यूट नहीं किया है, इन लोगों के पास कुछ था नहीं कंट्रीब्यूट करने के लिए, you know.
हर इंसान, कोई इंसान परफेक्ट नहीं होता, इनके खुद के इम्परफेक्शंस थे, आ, और अगर उनको हम सिर्फ उनको ही कंसीडर करके इनको डिस्कार्ड कर देंगे पूरी तरीके से, तो आई डोंट थिंक यार ये स्मार्ट जजमेंट होगी अबाउट History, यू नो। इसका मतलब हम इंसान का जो एक फॉलेबल पार्ट है उसको एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है। बट एनीवे, जैसा कि मैंने कहा अगेन, आप अपने माइंड का इस्तेमाल करके, अपनी सोच का इस्तेमाल या अपने एनालिटिकल थिंकिंग का इस्तेमाल करके सोच सकते हैं इस बारे में।
Who never left.
ओके, आई थिंक इतनी इतनी सी चीज़ थी और इतना ही मैंने भी कहना था। देखने के लिए थैंक यू।